हेलो बच्चो कैसे हैं आप सब आशक करती हूँ कि आप सस्त होंगे मस्त होंगे और अपनी पढाई में प्यस्त होंगे आपकी इसी पढाई को आगे बढ़ाते वे आज हम पढ़ने जा रहे हैं इक नया चेप्टर एक नया अध्याए जिसका सिर्षक है ओकी मात्रा तो बच्चो ओकी मात्रा कैसे लगती है? ओकी मात्रा अक्षर या वर्ल के दाई ओर से लगती है और एक मात्रा और एक डंडा होता है जैसा कि आपको दिखाया गया है तो बच्चो आईएस पार्ट को शुरू करते हैं आप लोग भी मेरे सांस साथ पढ़िए और इन सब्दों को सीखने की कोशिश कीजिए तो सबसे पहला शब्द है त प्लस ओ की मात्रा प्लस त प्लस आ की मात्रा तो बच्चो क्या बना तो ता म प्लस ओ की मात्रा प्लस र तो बच्चो क्या बना मोर अ प्लस ओ की मात्रा प्लस ख प्लस ली तो बच्चो क्या बना ओखली म प्लस ओ की मात्रा प्लस म प्लस ब प्लस आधात प्लस ती तो बच्चो क्या बना मोमबत्ती तो बच्चो आपने अभी ओकी माता से बनने वाले सब्दों को सीखा आईए अब इनसे बनने वाले वाक्यों को भी सीखते हैं तो आप भी मेरे साथ साथ बोलिए और इनको सीखने की कोशिश कीजिए तो आईए शुरू करते हैं मोनू काओ मोर मोनू आओ आसमान देखो मोर को वर्षा का इंतजार है अब तो जोर से भागो छोटा खरगोस भागने वाला है मोनू अपना तबला लाओ तबले को जोर से बजाओ कोयल कू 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 करती है मोरनी उसको निहारती है तो विच्चो कैसा लगा आपको एपाट आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा आपने ओकी मात्रा अच्छे से सीख ली होगी समझ ली होगी तो ऐसे ही पढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए और हाँ इसका भ्यास भी चुरूर कीजिए